वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, वीडियो में जो भी Windows और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ट्रिक्स दिखाई जाती है वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस से, सीखने के मकसद से दिखाई जाती है। हम किसी भी तरह की इलीगल एक्टिविटी के लिए इन्हें इस्तेमाल करने की सलाह नहीं देते। आप यदि कभी किसी को नुकसान पहुंचाने के मकसद से इन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं तो आप पर कोई भी उचित कानूनी कार्रवाई हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूं
कि कैसे आप Windows 7 की ओरिजिनल ISO इमेज को Download कर सकते हैं। आप तो जानते ही है कि 2016 से ही माइक्रोसॉफ्ट ने इसकी अपडेट को बंद कर दिया था और माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट से हम अब Windows 7 को Download नहीं कर सकते। ऐसे में हमें मजबूरी में यदि Windows 7 की इमेज को Download करना पड़ जाए तो हमें अनट्रस्टेड और अननोन वेबसाइट से उसे Download करना पड़ता है। तो आज जो तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसमें हम Dell, जो कि एक ट्रस्टेड ब्रांड है, उससे Windows 7 की ओरिजिनल ISO फाइल को Download करेंगे और फिर उसे इंस्टॉल करके देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के लिए आपके पास एक 16 गीगाबाइट की USB ड्राइव, एक वर्किंग पीसी या लैपटॉप और, और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। तो इसके लिए हम सबसे पहले अपना ब्राउज़र ओपन करेंगे और टाइप करेंगे Dell और एंटर कर देंगे। फिर हम ये Dell डॉट कॉम इस ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। यहाँ हम सर्च में टाइप करेंगे OSISO और सर्च बटन को क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ ये कुछ लिंक दिखाई देंगे, रीइंस्टॉल माइक्रोसॉफ्ट Windows. तो यहाँ ये तीनों ही लिंक एक जैसे दिख रहे हैं। पहले फर्स्ट लिंक को ओपन करते हैं। आप यहाँ इस लिंक के लास्ट में देख सकते हैं W सात सौ बत्तीस। हमें इसी लिंक को ओपन करना है। मैं और लिंक्स को भी ओपन करके दिखा देता हूँ। सबके पीछे अलग-अलग ड्राइवर आईडी दी हुई है, जिसे इस थर्ड लिंक के पीछे W सेवेंटी फोर एस दिया हुआ है। तो लास्ट में W सात सौ बत्तीस ड्राइवर आईडी वाले पेज को ओपन करके हमें यहाँ download OS recovery tool इस बटन को क्लिक करना है। इसके बाद डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये एप्लीकेशन लगभग बाईस डॉट आठ बाइट की है। इसके Download होने के बाद हम शो इन फोल्डर यहाँ क्लिक करेंगे और फिर Download फोल्डर में आ जाएंगे। इसके बाद आप इस सेटअप पर डबल क्लिक करेंगे और फिर इंस्टॉल बटन पर क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लेंगे। इसके बाद हम फिर से डेस्कटॉप पर आएंगे, इस एप्लीकेशन OS recovery tool को रन कर देंगे। No I do not consent इसे सेलेक्ट करेंगे और डन कर देंगे। इसके बाद आपको अनदर कंप्यूटर में यहाँ सर्विस टैग टाइप करके सर्च करना है।
आप 32 बिट Windows के लिए ये ऊपर वाला D H V P दो क्यू एक और चौंसठ बिट Windows ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए ये नीचे वाला टैग डी डब्ल्यू के छः पी एस वन एंटर कर सकते हैं। मैं यहाँ चौंसठ बिट के लिए इसे यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और फिर यहाँ ला के इसे पेस्ट कर देता हूँ। सर्च बटन को क्लिक करता हूँ। थोड़ा वेट करने के बाद आपको ये मॉडल शो होगा और ये नेक्स्ट का बटन हाईलाइट हो जाएगा। अब आप नेक्स्ट बटन को क्लिक कीजिए। आपको ये शो होगा finding the best recovery option for you. इसके बाद आपकी USB ड्राइव आपको यहाँ शो हो जाएगी। आपको मिनिमम 16 गीगाबिट की USB ड्राइव यूज़ करनी है। आप आई अंडरस्टैंड इसे क्लिक करेंगे। आपके लिए यहाँ Windows 7 service pack 1 professional 64 bit की इमेज Download होगी। अब आप Download बटन को क्लिक करें। Windows 7 की डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये फाइल 7.06 जीबी की होगी, जिसमें लगभग 2 घंटे लगेंगे। मेरी इंटरनेट डाउनलोडिंग स्पीड 1 जीबी से 1.5 जीबी की है। आप अपनी इंटरनेट स्पीड के हिसाब से इसे Download कर लेना। तो अब हम इस आईएसओ इमेज को कॉपी करने के लिए पहले फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करेंगे, उसके बाद दिस पीसी में जाएंगे। यहाँ हम सी ड्राइव को ओपन करेंगे। यहाँ पर हमें प्रोग्राम डाटा फोल्डर को ओपन करना है, जो कि Windows का हिडन फोल्डर है। इसे ओपन करने के लिए हम ऊपर यहाँ इन 3 डॉट्स पर क्लिक करेंगे, फिर सबसे नीचे यहाँ ऑप्शंस में जाएंगे। उसके बाद व्यू पे क्लिक करेंगे, फिर show hidden files, folder and drives इसे सिलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे, जिससे प्रोग्राम डाटा का फोल्डर यहाँ शो हो जाएगा। इसे ओपन करेंगे। इसके बाद Dell के फोल्डर में जाएंगे। फिर हम OS recovery tool इस फोल्डर को ओपन करेंगे। फिर Download फोल्डर को ओपन करेंगे। यहाँ ये फाइल्स अभी Download हो रही है। हमें यहीं से इसे इमेज को कॉपी करना है, इसे पहले की OS recovery tool उसे डिलीट कर दे। अब हम Download फोल्डर से बैक आएंगे और इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। फिर हम डाउनलोडिंग के कंप्लीट होने का वेट करेंगे। जब तक ये डाउनलोडिंग कंप्लीट होती है मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। हम फिर से अपना ब्राउज़र ओपन करते हैं और यहाँ आके गूगल पे सर्च करते हैं Dell Windows 7 ISO downloads और इस फर्स्ट लिंक को ओपन कर लेते हैं। यहाँ इस पेज पर नीचे आप पढ़ सकते हैं Microsoft did not provide updated Windows 7 installation ISOs which caused multiple installation failures on 2012-2016 computers due to a lack of basic driver support. In January 2016, Dell released the Windows 7 Professional Skylake reinstallation ISO.
आप यहाँ इस ISO इमेज के बारे में कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। और यहाँ ये भी दिया गया है कि ये ISO file Multi-edition है और ये दो फाइल्स a.cfg और pid.text को एडिट करके आप प्रोफेशनल के अलावा होम और अल्टीमेट एडिशन भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जो हम आगे वीडियो में करके देखेंगे। ये लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अभी वीडियो की स्पीड को थोड़ा फास्ट करके डाउनलोडिंग प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं और यदि डाउनलोडिंग के दौरान आपका इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो जाए या कम पड़ जाए तो फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, ये डाउनलोडिंग फिर से वही से स्टार्ट हो जाएगी। मेरा इंटरनेट भी डिस्कनेक्ट हुआ, उस समय ये फाइल 2.6 जीबी Download हो चुकी थी। मैंने फिर से इस एप्लीकेशन को बंद करके फिर से स्टार्ट किया और डाउनलोडिंग वहीं से रिज्यूम हो गई। फाइल के Download होने पर आपको वेरीफाइंग इमेज शो होगा और फिर Download कंप्लीट लिखा दिखाई देगा। अब आपको फाइल एक्सप्लोरर में जाना है और फिर यहाँ OS recovery tool में यहाँ Download फोल्डर को ओपन करना है। यहाँ आपको ये ISO file दिखाई देगी, इसे यहाँ से कॉपी कर लेना है और अपने डेस्कटॉप पर ला के पेस्ट कर देना है। Recovery tool इसकी फाइल्स को USB ड्राइव में एक्सट्रैक्ट कर रहा होगा। इसी टाइम में हमें इसे कॉपी कर लेना है क्योंकि एक बार फाइल एक्सट्रैक्ट हो गई तो ये इमेज अपने आप ही Download फोल्डर से डिलीट हो जाएगी। फाइल के कॉपी होने पर हम इसका नाम चेंज कर देंगे कुछ भी, मैं Windows सात चौंसठ बिट कर रहा हूँ। ये टूल पहले हमारी USB ड्राइव को फॉर्मेट करेगा, फिर सारी फाइल्स को इस इमेज से एक्सट्रैक्ट करके USB ड्राइव में पेस्ट कर देगा। प्रोसेस कंप्लीट होने पर आपको यहाँ ये फिनिश बटन दिखाई देगा। अब मैं आपको पहले Download फोल्डर में ले चलता हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं वो ISO file यहाँ से डिलीट हो चुकी है, लेकिन हमने उसे पहले ही डेस्कटॉप पर कॉपी कर लिया है। अब हम इस फिनिश बटन को क्लिक करेंगे और फाइल एक्सप्लोरर में जाके दिस पीसी पर क्लिक करेंगे। एक बार अपनी USB ड्राइव को रिमूव करके फिर से इंसर्ट करेंगे। Dell रिस्टोर के नाम से ये Windows 7 की USB Create हो चुकी है। हम इसे ओपन करते हैं। Windows 7 की सारी फाइल्स इसमें है, लेकिन ये USB और ISO इमेज दोनों ही अभी Windows 7 single service pack professional edition है। इसे वर्चुअल मशीन में इंस्टॉल करके देखते हैं। न्यू मशीन Create करने के लिए न्यू पे क्लिक करते हैं। नेम में टाइप करते हैं Windows 7। फोल्डर को डिफ़ॉल्ट ही छोड़कर ISO इमेज में अदर को सिलेक्ट करके डेस्कटॉप से अपनी इस ISO इमेज को सिलेक्ट करके ओपन करते हैं। फिर स्किप अनअटेंडेड Installation को सेलेक्ट करके नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं। मेमोरी को चार जी बी करके नेक्स्ट करते हैं।
Create a virtual hard disk now, size को बत्तीस जी बी ही रहने देते हैं, नेक्स्ट करते हैं और फिनिश कर देते हैं। हमारी नई वर्चुअल मशीन Create हो गई है। अब हम स्टार्ट बटन पर क्लिक करके इसे स्टार्ट कर देते हैं। वर्चुअल मशीन स्टार्ट हो गई है और Windows की फाइल लोड हो रही है। इसका मतलब ISO फाइल बूट हो चुकी है। आप ऊपर व्यू में जाके स्केल मोड कर सकते हो। इसके बाद आप इस विंडो को स्क्रीन में सेट कर सकते हो। Windows 7 का सेटअप रन हो चुका है। लैंग्वेज इंग्लिश सिलेक्ट करते हैं, आप कोई और भी सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट करते हैं, इंस्टॉल नाउ पर क्लिक करते हैं, वेट करते हैं, लाइसेंस टर्म को एक्सेप्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, कस्टम को सेलेक्ट करते हैं। बत्तीस जीबी की ये हार्ड डिस्क शो हो रही है। ड्राइव ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, न्यू पर क्लिक करते हैं, अप्लाई करके ओके करते हैं, फॉर्मेट करते हैं। फिर नेक्स्ट बटन को क्लिक करते हैं, copying files, exporting Windows files. Windows की Installation का वेट करते हैं। Windows Installation में टाइम लगेगा, इसलिए वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। कुछ टाइम बाद आपका कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा और setup is preparing your computer for first use आपको ये दिखाई देगा। फिर आपको Windows का एडिशन दिखाई देगा और यहाँ आपको यूजर नेम टाइप करके नेक्स्ट करना है। पासवर्ड को आप ब्लैंक छोड़ सकते हो। फिर नेक्स्ट कीजिए, यहाँ आस्क मी लेटर को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ से अपना टाइम जोन सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर दीजिए। फिर लोकेशन में होम नेटवर्क सेलेक्ट करके वेट कीजिए। फिर प्रिपेयरिंग योर डेस्कटॉप शो होगा और आप Windows 7 के डेस्कटॉप पर आ जाएंगे। अब आप Windows आइकॉन पर राइट क्लिक कीजिए, उसके बाद कंप्यूटर पर राइट क्लिक कीजिए और शो ऑन डेस्कटॉप कर दीजिए। फिर कंप्यूटर आइकॉन पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पर क्लिक कीजिए। यहाँ आप देख सकते हैं Windows 7 प्रोफेशनल सर्विस पैक एक, रैम चार G B, processor Intel i three है। फिर से डेस्कटॉप पर आके राइट क्लिक कीजिए, पर्सनलाइज पर क्लिक कीजिए और यहाँ Windows 7 की थीम को सेलेक्ट कर लीजिए। इस इमेज फाइल को मल्टीपल एडिशन बनाने के लिए हम अपने ब्राउज़र को ओपन करेंगे और वहाँ टाइप करेंगे एनीबन। फिर हम इस दी ऑफिशियल एनीबन वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। Download नाउ बटन पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से किसी एक फ्री एडिशन को सेलेक्ट करेंगे।
फिर ये छोटी सी एप्लीकेशन आपके कंप्यूटर में Download हो जाएगी। फिर हम Download फोल्डर में जाएंगे और यहाँ से इसको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। या इन सब ऑप्शन से हम एडिट इमेज फाइल पर क्लिक करेंगे। इमेज फाइल को सेलेक्ट करने के लिए फोल्डर आइकॉन पर क्लिक करेंगे। फिर डेस्कटॉप पर जाएंगे, फाइल को सेलेक्ट करके ओपन करेंगे, फिर नेक्स्ट करेंगे। यहाँ आईएसओ इमेज की सारी फाइल शो हो जाएगी। अब हम सोर्सेज डायरेक्टरी में जाएंगे, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और इस डायरेक्टरी से a.cfg इस फाइल को सेलेक्ट करेंगे जो कि एक किलोबिट की फाइल है। फिर ऊपर रिमूव बटन को क्लिक करेंगे, यस कर देंगे, फिर नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे। फिर यहाँ इस नई फाइल के नाम को चेंज कर देंगे, Windows 7 मल्टी 64 बिट। फिर Create नाउ बटन पर क्लिक कर देंगे, जिससे डेस्कटॉप पर एक नई फाइल Create हो जाएगी। इस प्रोसेस के कंप्लीट होने का इंतजार करेंगे। आपको शो होगा creating image file finished successfully. तब आप इस एग्जिट बटन को क्लिक करेंगे। अब हमारे पास दो आईएसओ इमेजेस है, पहली जिसमें प्रोफेशनल एडिशन है और दूसरी जो अभी हमने Create की है। ये फाइल Multi-edition है, तो इसे चेक करने के लिए मैं पहले की तरह एक नई वर्चुअल मशीन Create कर लेता हूँ और इसे मैं नाम दे रहा हूँ Windows 7 होम। और ये प्रोसेस आप देख चुके हैं, इसलिए मैं ज़्यादा ना समझाते हुए सीधे मशीन Create करके आपको ये नई आईएसओ फाइल बूट करके दिखाता हूँ। मशीन हमारी रेडी है, बस इसे स्टार्ट करते हैं। इसमें मैंने नई आईएसओ फाइल Multi-edition को बूट करवाया है। आप देख सकते हैं नई फाइल बूट हो गई है। अब देखना है कि इसे सीधे Windows इंस्टॉल होती है या ये मल्टीपल एडिशन इंस्टॉल करने का ऑप्शन देती है। जल्दी से मैं लैंग्वेज सेलेक्ट करके नेक्स्ट करके इंस्टॉल बटन को क्लिक करता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं सीधे Windows इंस्टॉल ना होकर यहाँ ये होम, होम प्रीमियम, प्रोफेशनल और अल्टीमेट एडिशन का ऑप्शन दे रही है। उसी प्रोसेस से मैं जल्दी से होम एडिशन को इंस्टॉल करके डेस्कटॉप पर आता हूँ। यहाँ डेस्कटॉप ओपन हो गया है, यानी कि इसे होम एडिशन भी इंस्टॉल हो गया है। इसी तरह से आप और एडिशन भी इंस्टॉल कर सकते हैं। हम अबाउट में चलते हैं और आप यहाँ इस Windows का एडिशन जो कि होम है, रैम और प्रोसेसर चेक कर सकते हैं। जिनके पास पुराने लैपटॉप है वो लोग ओरिजिनल Windows 7 को इस तरह से Download और इंस्टॉल कर सकते हैं। एक्टिवेशन की आपको खुद से अरेंज करनी पड़ेगी। अब हम उस USB ड्राइव को भी Multi-edition बना सकते हैं। इसके लिए हमें उस Dell Restore USB drive को ओपन करना पड़ेगा। फिर हम सोर्सेज डायरेक्टरी में जाएंगे और यहाँ नीचे स्क्रॉल करके उसी फाइल a.cfg को डिलीट कर देंगे। अब आप इस USB ड्राइव से Windows 7 के ये चारों एडिशन आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो। ये USB ड्राइव तो 16 GB की थी। अब यदि आपके पास केवल 8 GB की USB ड्राइव है तो आप इस ISO फाइल से Windows 7 की Installation ड्राइव Create कर सकते हो। इसके लिए आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना होगा और वहाँ टाइप करके सर्च करना होगा रूफस। और रूफस की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करके यहाँ नीचे से इसके पोर्टेबल वर्जन को Download करना होगा। जैसे ही आप इस लिंक को क्लिक करेंगे ये छोटी सी एप्लीकेशन तुरंत Download हो जाएगी। इसके बाद आप Download फोल्डर में आके इसे ओपन कर लेंगे। ओपन होने पर ये अपने आप आपकी USB ड्राइव को डिटेक्ट कर लेगा। अभी मेरे लैपटॉप में 16 GB की USB ड्राइव लगी है, मैं इसे चेंज करके 8 GB की USB ड्राइव लगा देता हूँ। आप देख सकते हैं अभी 8 GB की USB ड्राइव शो हो रही है। अब हम सेलेक्ट बटन को क्लिक करेंगे, फिर डेस्कटॉप पर जाएंगे, फिर इस Multi-edition फाइल को सेलेक्ट करेंगे, ओपन करेंगे, फिर पार्टीशन में MBR सेलेक्ट करेंगे, फिर हम नीचे यहाँ स्टार्ट बटन को क्लिक कर देंगे। वार्निंग शो होगी कि USB का सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। हम ओके करेंगे। USB फॉर्मेट होके फाइल्स उसमें कॉपी होना शुरू हो जाएंगी। लगभग 30 से 35 मिनट बाद आपको यहाँ रेडी लिखा शो होगा। अब आप क्लोज बटन को क्लिक करेंगे। आपकी USB Windows 7 की Installation के लिए रेडी हो जाएगी। अब आप इस USB को किसी भी लैपटॉप में लगाएंगे, उसके बाद Windows को रीस्टार्ट कर देंगे। फिर आप अपने कीबोर्ड से F8, F10, F11 या एस्केप बटन दबाएंगे, जिससे भी आपका बूट मेनू ओपन होता है। मेरे लैपटॉप में ये F8 से ओपन होता है, इसलिए मैं F8 प्रेस कर रहा हूँ। इसके बाद आप अपनी USB फ्लैश ड्राइव को सेलेक्ट करके एंटर कर देंगे। इसके बाद Windows का सेटअप रन हो जाएगा और आप आसानी से Windows 7 किसी भी कंप्यूटर या पीसी में डाल पाएंगे।
यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना और इसी तरह की इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।